जार्खण में लोगसभा सीटों के बटवारे को लेकर दिल्ली में कल जार्खण मुक्ति मोर्चा और कॉंग्रिस की एहम बैठक थी जार्खण में लोगसभा का चुनाब किस रननीती के तहत लड़ा जाए इंडिया गडबंधन के किस दल को कितनी सीट दी जाए और कैसे चुनाब लड़ा जाए ताकि राजे के 14 सीटों में से अधिकान सीटों पर जीत हासिल हो सके इन तमाम मुद्दों पर बातचीत के लिए जार्खण की राजधानी राची से दिल्ली गए जार्खण मुक्ती मोर्चा का प्रतिनीधी मंडल सनी बार देर साम वापस राची लोट गया है लोटने के बाद प्रतिनीधी मंडल के सदस्यों ने सीट सेरिंग के मुद्दे पर तो कुछ नहीं कहा लेकिन भाजपा को हराने और अपनी जीत सुनेशित करने के तमाम तरह के तर्क दे दिये हलाके सीट बटवारे के मुद्दे पर नेताओं के गोल मटोल जवाब से इतना अटूट था कि सीट बटवारा में गडबंधन के साथी दलों के बीच खास सहमती नहीं बन पाई है लेकिन जामुमों के बातों से तैहे की जारकन में जैमेम की जादा सीटों पर दावेदारी रहेगी इस सीट सेरिंग की बात नहीं है लोग सभाज चुनाओ को देखते हुए इंडिया गडबंधन के परमुक निताओं के साथ में लोगों की बैठेक हुए और उस बैठेक में गडबंधन के तरफ से कॉंग्रेस के तरफ से यूँ कहें कि मुकुल वास्मिक जी एसो गहलोज जी मोहन परकास जी और सलमान खुरसी जी ने भाग लिया और हम लोग जो चार सदेशिये परतिन दीवन डल यहां से गय थे उसके साथ है परदेश के अध्यक्ष और सी लपी लिडर आलम गीर आलम साख दी थी और बरत्मान जो राजनीतिक परिस्थिती है इस राजज्य में उसको लेकर के चर्चा हुई लोग सभा का चुनाओ बि काम किया और उस विशय पर हम लोगों ने बाच्चित प्रारण की परमुक निताओं के द्वारा और हम लोग एक तरफ से जो बाते रखी गे उन बातों से एक बात सामने आया कि गड़बंधन के सभी साथी हम लोग मिल करके जारखन में चुनाओ रहेंगे और जो जमीनी हक किकत है जो परिस्तीतियां है उन परिस्तीतियों के अनुरूख हम लोग एक दुसरे का सहीोग करेंगे ना इसमें सीट लेने की बात हुई ना को देने वाला था ना कोई देने वाला सभी गड़बंधन के परमुख साथी हम लोग वहां पर थे और हम लोगों की जो जबाब देही है उस जबाब देही को कैसे हम लोग आगे निभाएंगे उस पर हम लोगों ने चर्चा की और इसके बाद जो बैठक होगी उस बैठक में हम लोग फिर आगे की रन निती और कौन से सीटो पर किस दल के लोग चुनाओ लेंगे ये हम लोग तैग करेंगे लेकिन एक बात तैग है कि 14 जो लोग सभा सीट है उन सीटों पर गडवंधन के साथ ही पूरी मजबूती के साथ चुनाओ लेंगे और हम लोगों को पुरा विस्वास है कि गटवंधन केवमी द्वारों की वहाँ पर जीत हूँ 2019 और 2024 के बीच में दामदर में बहुत पानी बाय गया विनेबिलिटी जादा महतुपूर्ण है 14 सीतों पर अब प्रत्याशित परिनाम देना जादा महतुपूर्ण है हमें सीटें जीतनी हैं और सीटें जीत कर अपने राजे में भारती जनता पाटी को साफ करना है